हाँ जी, राम राम, जय माता दी, कैसे हो आप सभी? स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो अभी शाम का टाइम है और पाँच छः बजने वाले हैं। शायद मैंने टाइम देखा ही नहीं, एक मिनट। छः बज गए, पूरे पाँच नहीं, मैं आ गई थी यहाँ पे आज बहुत जल्दी। और आज मैंने क्या क्या किया वो मैं आपको दिखाती हूँ। पहले मैंने कैमरा नहीं लगाया क्योंकि वो देखो पीछे घर दिख रहा है। है ना, दिख रहा है ना। तो मुझे आपसे बस आज कुछ बातें करनी है। पहले मैं थोड़ा सा काम दिखा देती हूँ आपको जो मैंने किया यहाँ पे आके। तो देखिए ऐसे मार दे, देखिए मार दूँ है ना तो। तो यहाँ आज मैं डिपो के राशन को गई थी और वहाँ से आके फिर मैं सीधा मतलब सीधा का थोड़ी देर घर में रेस्ट किया मैंने, फिर आ गई थी मैं यहाँ को, ठीक है। और क्या कहते हैं उसको, क्या किया मैंने वो दिखाती हूँ मैं आपको, ठीक है। शानू भी यहाँ पे दिखाती हूँ, ये देखो, ये जाली कर दी इन्होंने, ख़त्म, सारी सारी में पेंट कर दिया, वो पीछे से लेके परली साइड तक और ये सारे, बहुत मुश्किल काम होता है ये जाली का भी, है ना। आप बोलते हैं कि धीरे धीरे कैमरा घुमाया करो, हमें कुछ देखना होता है तो वो दिखता नहीं हमें, आप जल्दी कैमरा घुमाते हो, चलो कोई बात नहीं। तो ये देखो, और सूर्य भगवान जी अब अस्त होने वाले हैं थोड़ी देर में, अभी तो नहीं हुए। और इस साइड हमारे बहुत सारे ये लगे हैं और यहाँ पे हमारा जोजू बैठा है, शानू है, और अब वो रंग वाले ना परली साइड गए हुए हैं। तो ये सारी जाली इन्होंने कर दी है वो पर तक, गेट तक। तो मैंने क्या किया, एक तो मैंने भिंडी, मैं आपको भिंडी दिखाती हूँ, भिंडी उग गई हमारी, पर पता क्या इसको तो कुछ काटने भी लग गया। नहीं ये तो ठीक है, ये देखो एक भिंडी ये है, दूसरी भिंडी दिखा, मतलब एक नहीं है काफ़ी सारी उग गई, एकदम उग गई इस बार तो भाई। उम्मीद नहीं थी इस बार की इतनी जल्दी, पता है गर्मियाँ हो गई जल्दी, नहीं तो ना हमारे नहीं उगती चीज़ इतनी जल्दी, गर्मियाँ हो गई ना। ये देखो, ये देखो भिंडी अभी सारी नहीं उगी है, पर चलो जितनी उगी वो भी काफ़ी है। और इस साइड अच्छा हाँ ये मैंने शिमला मिर्च की पनीरी दे दी इस वाले तसले में, एक एक दाना करके। और ये यहाँ पे भी बीज लगाए हैं, करेले, कद्दू, खीरे, पंडो पंडोल, और जो मैंने पहले लगाए थे ना वो तो उग भी गए। ये देखो यहाँ पे, और एक और दिखा था मेरे को कहीं, वो कहाँ गए, ये यहाँ पे, ये देखो, ये देखो यहाँ पे ये, ये, ये उग रहा है, मतलब नज़दीक से देखने में बड़ा अच्छा लगता है ना। ये देखो, और ये देखो इस साइड क्या होगा, ये बैंगन की पनीरी आ गई। ये हमारे बैंगन की पनीरी आ गई। और मैंने ना एक और चीज़ लगाई, मैं अब फ्रांसबीन लगाई मैंने। जो मैं फ्रांस, ये वाले प्याज वाले क्यारियों में ना, साइडों साइडों में देखो, ये दोनों साइडों में लगा दी, इस पर ही नहीं लगाई, वहाँ तक प्याज था। इसमें प्याज थोड़ा बिरला बिरला था तो मैंने इसके चारों तरफ़ ना ये लगा दी फ्रांसबीन लगा दी, ठीक है। और ये बिल्लियाँ, कुत्ते, ये तो बस मेरे साथ साथ। और देखो मुंगरू कितने बड़े बड़े हो गए। ये देखो मुंगरे, है ना, बहुत सारे मुंगरे हो गए। तो अभी ऊपरली साइड कर रहे हैं। तो अब चलो मैं आपसे बातें कर लेती हूँ। तो अच्छा कुछ लोगों, कुछ नहीं, मैक्सिमम लोगों की ये थी कि पूछ रहे थे कि क्या आप नवरात्रों में आ जाओगे यहाँ पे, आप गृह प्रवेश कब करोगे? तो हाँ। क्या? आ पी ले, थोड़ा सा पी, माँ के रख दे, मैं आपको ले रहा। तो यहाँ पे मैं आपके कुछ सवालों के जवाब देना चाहती हूँ, कुछ घर से रिलेटेड ही थे। तो देखिए, अगर नवरात्रों में आना हो ना, तब तो मुहूर्त की ज़रूरत नहीं होती पूछने की, है ना? पर नवरात्रों में क्या है ना कि नवरात्रों में हमारा घर कंप्लीट नहीं होगा, अभी बहुत सारा काम है इसमें करने को, ठीक है? जैसे अभी किचन की सोच रही हूँ कि किचन की कबोर्ड भी लगाई देती हूँ, किचन बंद रहेगा, बाकी कमरों का फिर बाद में देखते रहेंगे। वैसे तो हमने किचन भी बंद कराना है, पर वो फिर हम बाद में देखते रहेंगे, है ना? तो मैं यहाँ पे पानी दे रही हूँ प्याज को, तो आपसे बात भी कर रही हूँ, इधर इस साइड भी देख रही हूँ कहीं उखड़ ना जाए। मैं आप लोगों को बता रही थी कि ऐसी ऐसी बात है। और अभी जो बाथरूम है उसका भी काम बिल्कुल अनकम्प्लीट है, कोई नलके नहीं लगे हुए हैं, तो अभी गृह प्रवेश नहीं होगा, काफ़ी टाइम लग जाएगा। आज मेरा मुंह कुछ अजीब जैसा लग रहा है ना, उतरा हुआ, क्योंकि सारी धूप पड़ी और धूप में ही हम गए, पैदल गई थी मैं, गाड़ी लेके नहीं गई थी, मैं पैदल ही गई थी। और फिर हम गाड़ी में सामान लेके आए सारे गांव की, तो बीस बीस रुपये पड़े, फिर वो हमने दे दिए, ठीक है। इस वाले कैमरे से, फ्रंट कैमरे से कुछ और जैसा कलर आता है ना। मैं आपको घर दिखाना कहाँ जैसे से दिखाऊं, तो ऐसी ऐसी बातें। और अभी सोच सोचा तो मैंने यही था कि हम नवरात्रों में ये कर देंगे, लेकिन पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि बहुत सारा काम है इसमें अभी, और नलकों की फिटिंग है और इधर से पाइपें आएगी। और अभी मैं इनको किसी को कुछ नहीं उखाड़ सकती, यहाँ से यहाँ से आएगी और यहाँ आगे निकलेगी, यहाँ जाके कोने में जो पानी हम निकालेंगे बाहर ना, वो वहाँ निकलेगा। तो आप बोलेंगे कि जैसे जो बाथरूम वगैरह का पानी होगा ना, उसके लिए भी आप ऊपर ही, अब यहाँ पे बिल्कुल भी जगह नहीं बची है तो उसको हम साइड में निकाल देंगे। यहाँ पे क्या है ना कि देखो हमारे बॉडी में टैंक में पानी बिल्कुल ओवरफ्लो बहता रहता है सारा, वो खेतों तक नहीं पहुँचाते लोग ना, हमारे यहाँ की मेहनत करते हैं, तो वो ऊपर ही इधर उधर वो रहता है, तो हम सीधा ऊपर से पानी जोड़ के ना जोड़ देते हैं अपने ये सींचने के लिए, और पीने के लिए हमारे को आ जाता है नलके में, या फिर हम बॉडी से लेके आते हैं, ठीक है। और तो चलिए, ये देखो तो ये ये बात थी, ये मैंने आप लोगों को बताना था और सबसे आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों की वजह से, माता रानी की वजह से ये इतना बड़ा सपना पूरा हो पाया है। अदरवाइज़ अकेले शायद नहीं हो पाता। तो यही कुछ बातें थी और मैंने क्या दिखाना था आपको और कुछ नहीं दिखाना था। तो जो एलुमिनियम के आए थे लगाने वाले, उनसे बात हो गई है। अब देखते हैं वो कब तक आते हैं और क्या होता है। तो ये सारा जो है था आप लोगों के लिए थोड़ा सा और और क्या पूछा था आप लोगों ने? हाँ किचन की अच्छा हाँ नीचे फ्लोर में, वो भी सोचेंगे अभी सोच रही हूँ, क्योंकि पता क्या हाँ एक किसी ने बोला था कि नीचे वाला भी करवा लो तो <laughs> देखते हैं, वो आजकल इतनी महँगाई हो गई है ना, आप हैरान हो गए, मैं खुद गई सामान को, कुछ सामान को तो मतलब बहुत ज़्यादा एकदम उछाल आया है जो मूल भाव में हर चीज़ के तो बड़ी मुश्किल हो गई है काम करवाना, और पर देखते हैं ऊपर वाला रहने के लिए, आप अभी देख रहे हैं आपकी हो चुका है, लेकिन अभी अंदर इस बिल्कुल अनकम्प्लीट है। पौड़ियों के नीचे बाथरूम बनेगा और फिर ये पाइपें और फिर वो मैंने आपको जो बताया नलके न, चलो गीजर तो छोड़ो नलके तो लगने चाहिए कम से कम। ऊपर मतलब पानी का रह गया अधूरा तो फिर नहीं हो पाएगा। तो फिर हमने मुहूर्त पूछवाया था वैसे पंडित जी को बुलाया था हमने एक दिन तो उन्होंने बोला कि मई जून मई या जून में निकल रहा है। अगर नवरात्र में करते तब तो फिर ऐसे ही हो जाता फिर मई या जून में निकल रहा है तो फिर देखते हैं। अभी मैं पक्का आप लोगों से कोई भी ऐसी कमिटमेंट नहीं करती कि जो मैं पूरा ना कर पाऊँ। लेकिन अभी मतलब थोड़ा बहुत जो है इसको समेटना तो ज़रूरी है ना, इस तरह से तो नहीं आ सकते, रंग तो हो गया, लेकिन उसके बाद भी बहुत सारे काम होते हैं ना, अभी रसोई का काम होगा। चलो देखते हैं जो भी होगा, आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो चलो, और आज कल कल शायद रंग पेंट का काम ख़त्म हो जाएगा। एक नज़र मैं आपको बाहर से बैक कैमरे से दिखा देती हूँ। अभी ये गोल्डन और ब्लैक ना सुंदर जच रहा है, ये देखो यहाँ से। अभी जब ये नीचे वाला बनेगा ना तो बहुत सुंदर लगेगा। जब नीचे वाला कंप्लीट हो जाएगा ना तो ये हमने ऊपर वाला इसलिए किया ना कि ताकि हम गाय ला सकें। पहले तो इनकम का सोर्स करना पड़ता है और उसके बाद जो फिर हम क्या आ, क्या बोलते हैं यहाँ रहने आ सके। फिर जब यहाँ आ जाएँगे रोटी का ही मतलब बहुत दूर से जब लानी पड़ती है ना तो बहुत मुश्किल होती थी। पार से रात को तीन चार चार बार खाना देने आते थे हनी के पापा और बच्चे कोई भी साथ में। तो बड़ी मुश्किल होती है जब खुद ही आ जाएँगे तो फिर आराम से काम भी करवाते रहेंगे, नीचे का खाना भी बनाया और काम वालों को खाना भी दिया, है ना? और फिर बजट का भी देखना पड़ता है अपने का। तो ये देखिए, और बस अब मैं और कुछ नहीं दिखाऊँगी, मैं वीडियो का यहीं पे एंड कर दूँगी। और ये देखो, मेथी को पता नहीं क्या होने लगा, ये देखो, कुछ खाने जैसा लगा, इसमें ये लग गई है ये।
ये मेथी की फलियाँ हैं, देखो इस तरह की होती है मेथी की फलियाँ। कुछ लोगों ने देखी नहीं होगी, वो खाते ही हैं सिर्फ़, बाकी पता तो होगा ही नहीं। और ये मैं नज़दीक से दिखा देती हूँ, इस तरह का पेंट किया। अब क्या होगा ना कि ये बच जाएगी मतलब इसमें वो नहीं लगेगा, जंग नहीं लगेगा। नहीं तो बहुत पैसे खर्च हुए थे। सबसे पहले शुरुआत जो हमारी हुई थी, वो जाली से हुई थी लोहे की, और उसके बाद तो लोहा, अनगिनत लोहा लग गया। और लेकिन ये बहुत महँगी पड़ी थी। नीचे से डंगा करवाएँगे हम कभी, बस कुछ दिनों बाद देखते हैं। और ये डंगा जब हो जाएगा तो इसको पीछे हटा देंगे और आगे, क्योंकि हमारी जगह भी पीछे बहुत ज़्यादा बची है। ये वाला जो, ये वाली जो, ये वाली जो है ब्यूड़ है ना, ये हमारे उसमें है। नीचे भी हमारा, ये नीचे दीदी का है मतलब वो पर तक है हमारे, वो पर तक। तो इसको कवर करके उस टाइम नहीं था इतना कि नीचे से डंगा दिलवाते, ठीक है। तो चलो इसी के साथ करते हैं वीडियो का एंड और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बहुत सारा ध्यान रखिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। बाकी मुझे एक चीज़ आप लोग बताना कि जो शीशे है ना, ये एक जैसे देखो, ये तीनों ना कुछ अलग अलग तरह से दिखते हैं मुझे। बीच वाला कुछ और जैसा दिखता है, पता नहीं उल्टे सीधे का मसला होगा कि इसमें धूप ऐसी पड़ रही है या फिर उसको पूछ के बुलाना पड़ेगा। तो चलो, जय माता दी, राम राम।